ahmadiyya मुस्लिम जमात bhagalpur ने अपने स्थायी आदर्श वाक्य मोहब्बत सबके लिए नफरत किसी से नहीं के साथ वैश्विक शांति और सुरक्षा की कुंजी विषय पर bhagalpur में अपना दूसरा वार्षिक शांति संगोष्ठी का आयोजन किया। शहर के एक होटल में आयोजित संगोष्ठी में सभी समुदाय के लोग शामिल हुए। संगोष्ठी का विषय था वैश्विक शांति और सुरक्षा की कुंजी। प्रोग्राम में विभिन्न पृष्ठभूमि के लोग शामिल हुए और अपने विचार रखे। साथ ही अशांत दौर से गुजर रहे विश्व में शांति स्थापित करने पर चर्चा की। कार्यक्रम में बताया गया कि अहमदी दुनिया को शांति की ओर निर्देशित करना अपना सर्वप्रथम कर्तव्य मानते हैं, क्योंकि इस्लाम शांति का धर्म है। इस्लाम का अर्थ ही शांति और सद्भाव है। संगोष्ठी में जानकारी दी गई कि हजरत मिर्जा गुलाम अहमद ने अठारह सौ नवासी में छोटे से गांव कादियान, जिला गुरदासपुर, पंजाब में अहमदिया मुस्लिम समुदाय की स्थापना की, जो अब दुनिया के दो सौ तेरह से अधिक देशों में फैला हुआ है। वार्षिक शांति संगोष्ठी के अवसर पर मुख्य वक्ता के रूप में कादियान से आए शेख मुजाहिद अहमद शास्त्री उपस्थित रहे। मौके पर bhagalpur जमात के अब्दुल हादी फारूकी, पूर्व कुलपति professor Ugra Mohan Jha, professor Farooq Ali, professor Chhemendra Kumar, Rajiv Kant Mishra, Syed Abdul Baqi, B K Mandal, doctor Anwar Hussain, Muzaffar Ahmad, Yashpal Singh समेत कई लोग मौजूद रहे।
अहमदिया मुस्लिम जमात bhagalpur की ओर से आज ये पीस सिंपोजियम का आयोजन किया जा रहा है।
और उसने हमेशा विश्व शांति की बात की और कई मंचों पर जाते हुए ये बात की।
इस समय संसार में जो अशांति है, अहमदिया मुस्लिम जमात उसको दूर करने के लिए ये आयोजन कर रही है। इस आयोजन का मुख्य उद्देश्य यही है कि मनुष्य अपने परमात्मा के साथ अपने संबंध को जोड़े और मनुष्य मनुष्य के साथ अपने संबंधों को जोड़े।
हमारे गुरु ग्रंथ साहब में फरीद की वाणी आती है, कहते हैं कि फरीदा बुरे दा भला कर गुस्सा मन न लगाए, देही रोग न लगई बल्ले लंबी छुपाए।
ये आयोजन सारे संसार में अहमदिया मुस्लिम जमात की ओर से किए जाते हैं। इसी अंतर्गत आज bhagalpur में आयोजन किए जा रहे हैं।
अर्थ हो गया, हे फरीद, बुराई करने वाले के साथ भी भलाई कर, गुस्सा मन में ना ले और शरीर को रोग नहीं, इससे शरीर को भी रोग नहीं लगता और इस शांति, इस संसार में शांति के साथ लोग हैं।
अहमदिया मुस्लिम समाज के जो रूहानी खलीफा हैं हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहब, उनके मार्गदर्शन में सारी अहमदिया मुस्लिम जमात मानवता की सेवा के लिए काम कर रही है। और हमारा मेन मुख्य उद्देश्य यही है कि प्रेम सबके लिए, घृणा किसी से लिए नहीं। इसी आयोजन में विभिन्न धर्मों के विद्वान आए हैं जो अपने धर्म ग्रंथों की शिक्षाओं से हमें ये बता रहे हैं कि समाज में शांति कैसे स्थापित की जा सकती है।
उसके बाद फरीद साहब एक बात और कहते हैं कि बहुत ही अच्छी बात कहते हैं, फरीदा साहेब जी कर जाएगी देखी जाए हाल, दरवेशा नु रोंगे दुश्मन भी वीरान।
और उसके लिए आज मैं अहमदिया मुस्लिम संप्रदाय के मेन केंद्र कादियान ज़िला गुरदासपुर पंजाब से यहाँ आया हूँ और इस प्रोग्राम में सम्मिलित होने के लिए आया हूँ।
अर्थ इनका हुआ कि हे फरीद,
धन्यवाद।
उर्दू निदेशालय के निर्देश पर bhagalpur जिला उर्दू भाषा कोषांग के बैनर तले आज एम एम डिग्री कॉलेज में उर्दू भाषी छात्र छात्राओं के लिए वाद विवाद सह भाषण प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। वहीं उर्दू भाषा कोषांग के उर्दू अनुवादक मोहम्मद अरशद मुश्ताक ने कहा कि प्रतिभागियों के हौसला अफजाई के लिए उन्हें पुरस्कृत करने की भी योजना है। भाषण प्रतियोगिता में दर्जनों उर्दू भाषी छात्र छात्राओं ने भाग लिया। वहीं कुल चौबीस सफल प्रतिभागियों को मेडल, प्रशस्ति पत्र एवं ग्यारह हजार नगद राशि दिए गए। प्रतियोगिता के दौरान मैट्रिक स्तर के विद्यार्थियों को अधिकतम तीन मिनट, इंटर स्तर के विद्यार्थियों को अधिकतम चार मिनट एवं स्नातक स्तर के विद्यार्थियों को पाँच मिनट का समय बिना देखे हुए बोलने के लिए दिया गया। कार्यक्रम में डॉक्टर हबीब मुर्शिद खां, डॉक्टर शाहिद रजा जमाल, मोहम्मद परवेज, मोहम्मद फैज रहमान, यास्मीन बानो, अरीसा तस्नीम समेत कई लोग मौजूद थे।
ये उर्दू डायरेक्टरेट की तरफ से हर साल बच्चे बच्चियों के लिए जो मैट्रिक हैं, इंटर हैं या ग्रेजुएशन में पढ़ रहे हैं, उनके लिए उर्दू तकरीरी मुकाबला, जिसको मुसाबका कहते हैं, वो होते हैं। इस बार भी हो रहा है। bhagalpur में काफ़ी बड़े पैमाने पर बच्चे बच्चियां यहाँ साथ देते हैं। तालीम इदारे के लोग भी उनका हम लोग को ताउन करते हैं और काफ़ी तादाद में बच्चे आए हैं। और इनके बैंक खाता में चौबीस बच्चों के बैंक खाता में निन्यानवे हज़ार रुपया ट्रांसफ़र होगा। आज ही इसका रिजल्ट भी होगा और उर्दू सेल की तरफ से उसकी जो प्रभारी पदाधिकारी और भी कोई अफसर आएंगे, उनकी सनद और मोमेंटो उनको दिया जाएगा।
आ, ये तकरीरी मुसाबका है जो उर्दू डायरेक्टरेट पटना और उर्दू ज़बान सेल bhagalpur के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद हो रहा है और साबिका प्रोग्रामों से ज़ायद बच्चों की तादाद इस बार है। मुझे लगता है कि मैट्रिक में कम से कम छियासठ बच्चों ने अपनी हिस्सेदारी ली है, तीस बच्चों ने इंटर में हिस्सा लिया है और बी ए में भी तादाद कुछ कमोबेश यही है। तो बच्चों की तादाद को देखकर ये लग रहा है, ये कसीर तादाद देखकर ये अंदाज़ा होता है कि बच्चों में रग़बत और ज़ौक़ उर्दू डायरेक्टरेट ने जो पैदा करने की सही की है वो आज काबिल तहसीन है। और ए, मैं तो गुज़श्ता कई बरसों से ऐसे प्रोग्राम का हिस्सा रहा हूँ और ये मेरे लिए बाइस फ़ख्र है कि मैं अक्सर व बेशतर ऐसे प्रोग्राम के जजेस के तौर पे, उनके मंदूबीन के तौर पे और निज़ामत के फ़राइज़ भी अंजाम देता रहा हूँ। और ये वही ज़बान है जिसकी वकालत कभी फिराक ने कहा था कि अगर तुम उर्दू इसलिए पढ़ो कि अफसर बनने के बाद अफसर दिखाई दो, तो ये वही ज़बान है। और ये वही ज़बान है जिसके जिसमें हमारे पहले वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू के की शादी का कार्ड शाया हुआ था। ये वही ज़बान है जिसमें सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाज़ुए कातिल में है, बिस्मिल अज़ीमाबादी ने लिखा था। और यही वही ज़बान है जिसमें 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 इनकलाब जिंदाबाद का नारा हसरत मोहानी ने दिया था। तो तो ये ज़बान मर नहीं सकती, क्योंकि इनके अंदर इतनी कुव्वत है, इतनी ताकत है और इतनी हलावत है और इतनी शीरीनी है और इतना कर्रोफर है कि जो दूसरी ज़बानों में जिसमें आप उम्मीद नहीं कर सकते। ज़रूरत इस बात की है कि बच्चों में उनके उनकी हौसला अफजाई की जाए, उनकी परवरिश की जाए, उनके ज़ौक़ को जिला दिया जाए। और हमें ए, ये देखना चाहिए कि हम क्या करते हैं कि शाखों पे तो सिंचाई करते हैं, आबपाशी करते हैं, जड़ों से गाफिल हो जाते हैं। आज ज़रूरत इस बात की है कि हम जड़ों में सिंचाई करें और तब वो तनावर दख्त बनेगा। इंशाअल्लाह ऐसे प्रोग्राम इसके शाहिद हैं। शुक्रिया।
बच्चों का ये तकरीरी मुकाबला है दो हज़ार तेईस चौबीस, जो हम उर्दू डायरेक्टरेट के निर्देशानुसार करते हैं। इससे बच्चों में प्रोत्साहित होते हैं, क्योंकि बच्चों को हम इनाम के तौर पर रकम भी देते हैं और मोमेंटो भी उन्हें देते हैं।
प्राइवेट स्कूलों में परीक्षा परिणाम घोषित होने लगा है। इसी कड़ी में bhagalpur के गनीचक स्थित क्रिसेंट इंग्लिश स्कूल में आज वार्षिक परीक्षा परिणाम घोषित किया गया। एनुअल रिजल्ट डे के अवसर पर प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर आने वाले विद्यार्थियों को अतिथियों ने पुरस्कृत किया। वहीं सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में कुल दिन स्कूल आने वाले बच्चों को भी सर्टिफिकेट और पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मुख्य अतिथि के रूप में bhagalpur के प्रसिद्ध शिक्षाविद राजीव कांत मिश्रा मौजूद रहे। अपने संबोधन में उन्होंने बच्चों एवं अध्यापकों को उनकी मेहनत के लिए बधाई दी, जबकि एस डी ओ जेड हसन और bhagalpur एथलेटिक्स एसोसिएशन के मोहम्मद नसर आलम समेत कई अतिथियों ने बच्चों को प्रेरित करते हुए कहा कि निरंतर प्रयास करने से ही सफलता मिलती है। मौके पर समाज सेवी एनुल होदा ने भी बच्चों को मोटिवेट किया। इसके पूर्व क्रिसेंट इंग्लिश स्कूल के डायरेक्टर शाह रजी अहमद एवं स्कूल की प्रिंसिपल निगार सुल्ताना ने अतिथियों का स्वागत बुके और मोमेंटो देकर किया। इस अवसर पर मोहम्मद शमशाद ने बच्चों को बताया कि आपके अपने जीवन में दो चीजों पर ज्यादा ध्यान देना है, एक संघर्ष और दूसरा हौसला। वहीं स्कूल के संचालक शाह रजी अहमद ने बताया कि सफलता का कोई शॉर्टकट रास्ता नहीं होता है। वहीं प्रिंसिपल निगार सुल्ताना ने कार्यक्रम में उपस्थित सभी अतिथियों और अभिभावकों का आभार जताया। एनुअल रिजल्ट डे के अवसर पर स्कूल के सभी शिक्षक, स्टाफ और काफी संख्या में बच्चों के पेरेंट्स मौजूद रहे।
घर शिफ्ट करना हो या ऑफिस रीलोकेट करना हो, मेक माई शिफ्ट के साथ अपने सामान को सुरक्षित पहुंचाइए कहीं भी कभी भी।
मेक माई शिफ्ट देते हैं residential and office relocation, long distance relocation, heavy machine shifting, packing and moving, international and intercity moving, car transportation जैसी ढेरों best services।
Make My Shift Packers and Movers. For bookings call eight two nine eight one eight one zero one eight या लॉग ऑन करें W W W dot make my shift dot in.
Rinku L E D bulb एक बार लाओ और चलाते ही जाओ। हमारे एल ई डी बल्ब्स है क्वालिटी में नंबर वन और एनर्जी एफिशिएंट, जो रखे एनवायरनमेंट और आपके बिजली के बिल दोनों का ख्याल। रिंकू एल ई डी बल्ब के साथ एनर्जी बचाओ और बिल घटाओ। ये है पावर सेविंग लाइट जो चले लंबे समय तक और रखे आपके घर को रोशन। हमारे यहाँ एल ई डी लाइट्स मिलते हैं एक व्यापक रेंज में जो आपकी हर जरूरत को पूरा करेगी। लेकिन यही नहीं, हमारे एल ई डी लाइट सिर्फ चमकदार नहीं बल्कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी है। तो आज ही लाओ रिंकू एल ई डी बल्ब और पाओ एक साल की वारंटी का भरोसा। रिंकू एल ई डी बल्ब्स, नई जनरेशन के स्मार्ट बल्ब्स। आज ही संपर्क करें eight six five one zero six three seven eight six या मेल करें Rinku L E D bulb at the rate Gmail dot com. हमारा पता Asananpur, Bhagalpur, Bihar eight one two double zero two.
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सी पी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक छः घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सी पी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलंब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
bhagalpur हबीबपुर स्थित हजरत अंजान शाह का सालाना उर्स पाक शनिवार को धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर दरगाह परिसर को आकर्षक ढंग से सजाया और संवारा गया था। वहीं मगरिब की नमाज के बाद दरगाह शरीफ पर चादरपोशी की गई। लोगों ने देश में भाईचारा, शांति और तरक्की की दुआ मांगी। ईशा की नमाज के बाद तकरीर और नातिया कलाम पढ़ा गया। कार्यक्रम देर रात तक चलता रहा, जिसमें मौलाना हसनैन बारसी, सैयद बिलाल अशरफ, ताजुद्दीन बारसी, तौकीर रजा, मौलाना ज़मीर उद्दीन जामी ने दीन इस्लाम से जुड़ी बातों को बताया। अपने संबोधन में उलेमाओं ने कहा कि बुजुर्गों ने हमेशा से लोगों की भलाई के लिए काम किया और बुराई से बचने का संदेश दिया है। मौके पर दरगाह की देखरेख करने वाले मोहम्मद रेहान बारसी उर्फ चुन्ना मास्टर, कमेटी के मोहम्मद बुरहान बारसी, मोहम्मद टीपू, मोहम्मद अनबार, मोहम्मद रॉकी, मोहम्मद शाहिद, कामरान आलम समेत कई लोग मौजूद थे।
जलवा है अनजान शाह का, हाँ सिर्फ जलवा है अनजान शाह का, कि जिस तरफ भी नजर जा रही गए, जिस तरफ भी नजर जा रही गए, सिर्फ जलवा है अनजान शाह का, हाँ सिर्फ जलवा है अनजान शाह का।
मेरा बाप अली है, अली। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। क़यामत तक अली के लाल का फैजान बाकी है। ज़माना लाख दुश्मन है मगर ईमान बाकी है। जो सारी जिंदगी खाता रहा सूखी हुई रोटी, उसी इंसान के बेटे का दस्तरखान बाकी है। हजरत इमाम हुसैन।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर विश्व मधुर संस्था की ओर से bhagalpur के गोलाघाट चौक के समीप नुक्कड़ सभा का आयोजन किया गया, जिसमें शहर की कामकाजी महिलाओं ने भाग लिया। वहीं नुक्कड़ सभा कर महिलाओं ने जिलाधिकारी से सब्जी मंडी और बाजार में शौचालय की व्यवस्था करने की मांग की। इस अवसर पर विश्व मधुर की सचिव शारदा श्रीवास्तव, पूनम श्रीवास्तव, सुषमा सिन्हा, कंचन झा, शोभा श्रीवास्तव समेत कई महिलाएं मौजूद थीं।